तो from a point Q the length of the tangent to a circle is 24 centimetre and the distance of Q from the centre is 25 centimetre, the radius of the circle is. बस सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा। देखो बेटा, एक circle बना लो फटाफट से। क्या बना दो, एक circle बनाओ, थोड़ा सा थिकनेस बढ़ाओ, कलर चेंज करो, circle बना दिया हमने, डायामीटर ले लिया इसका और रेडियस भी ले सकते हैं, ठीक है। रेडियस चलो उधर जा रही है, हम इधर, हमें इधर बनानी है क्योंकि मैंने circle इधर के लिए बनाया है। चलिए आगे बढ़िए। अब देखिए अब क्या कह रहा है प्रश्न पढ़िए। फ्रॉम ए point Q, बाहर किसी point Q से, ये रहा मेरा point Q, ये मैंने एक पॉइंट बनाया, इसको नाम दे दिया Q। Q से, point Q से the length of the tangent to a circle is 24 centimetre. Length of a tangent, एक tangent बनाइए Q से, ठीक है, क्या बनाइए, एक tangent बनाइए फ्रॉम द point Q। तो ये आ गया मेरा एक tangent जिसकी लेंथ है कितनी, 24 सेंटीमीटर। कितनी है बेटा, 24 सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं। And the distance of the Q, Q से डिस्टेंस किसकी, from the centre is 25 centimetre. तो Q से सेंटर की डिस्टेंस, यहां से सेंटर की डिस्टेंस मेरी, ये जो सेंटर की डिस्टेंस है वो कितनी है, वो आपको दे रखी है कितनी, 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर। और देखिए अब यहां से आप अगर मिलाते हैं इसको, किसको, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट यही तो होता है जहां पे हमारा टच करता है। तो मैंने मान लिया पॉइंट P और इसे मान लेते हैं O, circle का O है और ये P क्या है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है। देखो जब पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे यहाँ पे एंगल कौन सा बनता है, 90 डिग्री का, 90 डिग्री का बनता है। सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा, बड़े आसान से हो जाएगा। देखो OP परपेंडिकुलर है किस पे, PQ पे। PQ पे क्या है, परपेंडिकुलर है। क्यों है परपेंडिकुलर, क्योंकि हमारा जो रेडियस होती है, ठीक है, ऑन द tangent point, मतलब tangent के पॉइंट पे जो रेडियस होती है वो क्या होती है, नॉर्मल होती है उसके, क्या होती है, नॉर्मल होती है। ये क्या होती है, इसके नॉर्मल होती है, 90 डिग्री पे होती है। तो ये 90 डिग्री हो गया, तो इसके सामने वाली साइड क्या हो गई, हाइपोटेनियस हो गई। भाई ये हमारी क्या हो गई, नीचे क्या कहलाएगी, ये हाइपो, ये तो हो गई हाइपो, हाइपोटेनियस। राइट ट्रायंगल बन रहा है ना, और राइट ट्रायंगल का मतलब क्या हो गया, Pythagoras theorem. So by the Pythagoras theorem, By the Pythagoras theorem हमें क्या निकालना है? रेडियस। रेडियस मतलब ये आर निकालना है। तो by the Pythagoras theorem we can say that कि आर का स्क्वायर बराबर होगा किसके? 25 के स्क्वायर के माइनस 24 के स्क्वायर के। आर स्क्वायर बराबर ये क्या है? 25 का स्क्वायर 625 माइनस 24 का स्क्वायर 576 होता है। कितना होता है बेटा? 576। तो आर स्क्वायर बराबर, आर स्क्वायर बराबर, अब बटाइए घटाइए जरा 576 में से, देखो 15 में से 6 गए 9 बचे, ठीक है, 15 में से 6 गए 9 बचे, इधर से एक ले लो 12, आ, यहाँ तो 11 बचा था, तो 11 में से 7 गए, कितने बचे? 4, कितने बचे? 4। तो आर स्क्वायर बराबर कितना हो गया, मतलब आर बराबर कितना हो गया? रूट फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन क्या होता है? सत्तू सत्तू उनचास, मतलब आर की वैल्यू आ गई 7। कितनी वैल्यू आ गई बेटा? 7 आ गई। आंसर कितना हो गया आपका? 7, यानी कि आर की वैल्यू कितनी निकल आई? 7। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया आपका? ए। टिक कर दो फटाफट से जल्दी से, ताकि निकल ना जाए, छूट ना जाए कहीं से, ठीक है। टिक करो, आगे बढ़ो। बोलिए आया समझ में या नहीं? देखो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इससे ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन नहीं होगा। ये जो क्वेश्चन है वो तो एक नंबर वाला क्वेश्चन है आपका, कितने का? सिर्फ और सिर्फ एक नंबर का क्वेश्चन है। तो करिए फटाफट से, बढ़िए आगे और समझिए कि और हम कैसे कर सकते हैं और कैसे करेंगे इन क्वेश्चनों को। तो ध्यान से देखकर और करते रहिए, है ना।